नैवर्स के आग्वन के पूर्वी शहर में अवैस सराब माफिया सक्री हो चले हैं, वहीं पुलिस भी लगातार इन पर नजरें जमाए हुए हैं, इसके चलती रोजाना ही अवैस सराब सहित तसकर दबोचे जा रहे हैं, इसी कड़ी में जबलपुर के गवारी घार थाना छे पुलिस को देखते हुए, एसाई रंजीत कुमार ठाकुर ने बताया कि क्राइम ब्रांच को मुध्विर से सुषना मिली थी, कि गली नंबर 3 निवासी राज यादव, असोप गुपता आदस तिवारी और विकास नायक नैवर्स में अवर्स सराब बेशने के उद्देश स को लेकर भारी मात्रा में देशी सराब इकटी कर रहे हैं, जिस पर क्राइम ब्रांच और गौरी घाट फाना पुलिस ने चापा मारा, तो राज यादव के घर के बातरूम में 12 पेटी देशी सराब, मसाला सराब और एक पेटी देशी प्लेन सराब मिली, पुलिस को देखत अधर फरार तीनों आरोप्यों की तलास शुरू करती है। विकास नायक उर्फ बेटी के साथ मिलकर अधिक मातरा में देशी सराब के पेटियां नई साल के उपलक्ष में अवैद सराब विकरी कर अवैद लाप कमाने के उद्देश से लाकर अपने खुले बातरूम में रखे हैं। सुचना पर क्राइम एसाई असोप पांडे एवं प्रधानरक्षक ब्रह्मा एवं अन स्टाफ थाना स्टाफ के साथ दविस दी गई। जैसे ही पुलिस की दविस दी उसी समय राज यादव मिच्चू और अधर स्थिवारी दोणकर दिवाल फान कर भग गए। बिकास नायक पकड़ा गया। मौके से बात्रूम पर तेरा पेटी जिसमें बारा पेटी देसी मदिरा मसाला एक पेटी देसी मदिरा क्लेंज की विली और दो बाहन एक सुचकी जिक्सर बाहन एवं एक सुचकी एक्सिस मोपेट ये सब घटना में प्रिवत हैं। सबी को जब्त किया गया है और मौके पर बैधानिक कारवाही की गई है। मौके पर विकास नायक उर्फ बेटी ये मौके पर मिला है जिसे गिरात्रार कर लाया गया है पूस्ता जारी है। जो भी तत्य सामने आएंगे कि सराव कहां से आई थी कौन लाया था किसने दिया था बेचना की जा रही है। जैसे भी बेचना में जो तत्ता थाएंगे करवाही की जाएगे। जो आपका नहां मुल्पट। ये साई रंजी सिंग्ठापुट।